Hello investors, welcome to Dhamaka stock channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे delta corp लिमिटेड शेयर के बारे में। तो पहले हम लोग इस शेयर का फंडामेंटल डाटा चेक करेंगे, उसके बाद इस शेयर का टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे इस शेयर का नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। तो पूरा डिटेल्स जानने के लिए वीडियो में अंत तक बन रही। तो देखिए, फ्राइडे के दिन ये शेयर आपका हाई गया था 214.70, लो गया था 208.10 एंड फ्राइडे के दिन इस शेयर ने आपका रिटर्न दिया था 2.46% एंड फ्राइडे के दिन ये शेयर आपका क्लोज हुआ था 212.80 पे। ओके, इस कंपनी का अभी मार्केट कैपिटल है rupees five thousand six hundred ninety two point ten crore, enterprise value है rupees five thousand six hundred sixty five point thirty four crore and PE ratio है 28.87। इस कंपनी के ऊपर आज के डेट पे किसी भी तरीके का कुछ भी डेप्ट नहीं है। कंपनी बिल्कुल एक आपका डेप्ट फ्री कंपनी है, जो कि फंडामेंटल एक अच्छा बात है। एंड कंपनी के पास अभी आपका कैश है रुपीज 26.76 करोड़। इस कंपनी का cash flow as per profit का रेशियो है 1.10। अगर किसी भी कंपनी का cash flow as per profit का रेशियो एक और एक से ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे एक से ज़्यादा ही है। इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर है rupees seven point thirty seven, return on equity है 3.80% एंड आर ओ सी है 5.49%। ये जो कंपनी है delta corp, इस कंपनी में पब्लिक का होल्डिंग है 47.11%, प्रमोटर्स का होल्डिंग है 33.31%, DII का होल्डिंग है 12.84% एंड FII का होल्डिंग है 6.72%। और ये जो आपका 33.31% प्रमोटर्स का होल्डिंग है, इसमें कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है। प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है वो बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और ये जो कंपनी है delta corp, इस कंपनी में मार्केट के दिग्गज इन्वेस्टर मुकुल अग्रवाल सर ने आपका 85.12 करोड़ का होल्डिंग करके रखा हुआ है सितंबर 2022 तक जो डेटा मिल रहा है उस हिसाब से। ओके, और इस कंपनी ने अभी तक मैक्सिमम रिटर्न दिया है 447.18% का। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीधे चले जाएंगे इस शेयर का चार्ट पे एंड वहाँ पे जाके इस शेयर का चार्ट का भी एक बार एनालिसिस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हो सके तो बेल आइकन में भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाए। और एक बात, पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज अच्छा अच्छा शेयर ढूंढ के उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है। तो अभी देखिए, मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का आपका वन डे का चार्ट ओपन कर लिया। तो पहला चीज़ देखिए, यहाँ पे मैंने एक आपका रेड कलर का लाइन ड्रॉ किया है, जो कि इस शेयर का एक आपका सपोर्ट लाइन है। तो देखिए, लास्ट टाइम इस शेयर का प्राइस जब भी आपका गिरा था इसी लाइन के नज़दीक आया था, लेकिन इसको तोड़ नहीं पाया था, मतलब इस जगह पे आने के बाद सपोर्ट लिया था। उसके बाद देखिए, उसके पहले जब भी ये शेयर आपका गिरा था इसी लाइन के नज़दीक आया था, इसको तोड़ नहीं पाता, इस जगह पे आने के बाद सपोर्ट लिया था। फिर से देखिए, अभी जब भी ये शेयर का प्राइस आपका गिरा इसी लाइन के नज़दीक आया है और इसको तोड़ नहीं पाया, यानी यहाँ पे आने के बाद सपोर्ट लेते हुए यहाँ पे हम लोगों को एक आपका बुलिश इनगल्फिंग पैटर्न फॉर्म होता हुआ दिख रहा है, जो कि आपका टेक्निकली एक अच्छा पैटर्न है, मतलब एक आपका बुलिश पैटर्न है। ओके, उसके बाद देखिए 27 दिसंबर 2022 के दिन यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता हुआ दिखा था एंड इस कैंडल में आपका सुपर टेन ने बाई सिग्नल भी दिया था एंड उसके बाद से देखिए शेयर का प्राइस आपका थोड़ा थोड़ा करके ऊपर की तरफ ही भाग रहा है एंड लास्ट ट्रेडिंग डे पे भी यहाँ पे हम लोगों को पॉजिटिव कैंडल ही फॉर्म होता हुआ दिखा। एंड अगर आरएसआई की बात करेंगे तो देखिए आरएसआई 40 का जो लेवल है उसको तोड़ के नीचे चला गया था, लेकिन फिर से आपका आरएसआई अप हो चुका है। एमएसीडी भी देखिए आपका जीरो पॉइंट से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, मतलब डेली चार्ट में ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन दिख रहा है। ओके, तो अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस है अराउंड आपका रुपीज़ टू हंड्रेड ट्वेल्व। अगर इसी रेंज पे इस शेयर को खरीदा जाए तो मेरे हिसाब से आने वाले लगभग तीन महीनों में ये शेयर आपका रुपीज़ टू हंड्रेड थर्टी एट का जो टारगेट है इसको भी अचीव कर सकता है। लेकिन कुछ भी एक्शन लेने से पहले आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे एक बार जरूर कॉन्सल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ, मैं यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ भी टिप्स नहीं देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जितना टेक्निकल एंड फंडामेंटल का नॉलेज है उसके ऊपर बेस करके वीडियो बना के आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा शेयर टेक्निकली कैसा है, कौन सा शेयर फंडामेंटली कैसा है। तो आजकल इतना ही, पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।